पूल की खेती कैसे करें? कौन सा फूल है जो हमारे छेत्र में अच्छे से खेती किया जा सकता है? पूरी जानकारी आपको दिलाते हैं इस कारिकरम के माध्यम से. किसान भाईयों, अपने प्रदेश जारकर में जिस तरह से जलवायू परिवर्तन के कारण हमें अपने मुख के फस्टों का नुकसान उठाना पड़ रहा है. ऐसे में यावशक है कि अपनी आय बढ़ाने के लिए किसान भाई फस्टों का विविदी करण करें. ऐसी स्थिति म किसान भाई अच्छा लाब कमा सकते हैं. अपने प्रदेश में खुले वातावरणों में हम गेंदे तथा ग्लैडूलस की भी खेती कर सकते हैं. संदक्षे संदस्ना में डच गुलाब तथा जरवेरा की खेती अच्छे से की जा सकती है. किसान भाईयों, दोनों ही खेती मे हम ग्राष्टिय बागवानी मिशन तथा जीला उध्यान कारियाले से मदद ले सकते हैं. हम अच्छी फसले हो सकते हैं, जिससे हम अच्छा लाफ कमा सकते हैं. अगर हम यहां जहरखंड राज में फुलोंग खेती की बात करते हैं, तो ना सिर्फ Leonardley, मैं टूलोंग खेती कर सकते हैं, बलकी हम संदक्षिव संरचना के अंतरगती भी खेती कर सकते किसान वाईयों इन दोनों ही संरक्षित संरचनाओं के अंदर अगर हमें खेती करने की योजना हम बना रहे हैं तो बहतर यह रहेगा कि जो राष्ट्री बागवानी मिशन और जिला उद्ध्यान कारायले से हम संपर्क करें क्योंकि इन चाहे खुले वातरवन की खेती हो फू फूलों की खेती के लिए विशेस योजनाओं चलाई जाती है उसके अंदर किसानों को अनुदानित मूली पर न सिर्फ संरक्षित संरचना इसके अलावा पौध का जैसे गलेडियोलो से कौरम का इन सभी को उपलब्ध कराया जाता है तो फूलों की खेती में जो लगने व पर तो इसकी खेती उर्वर मिट्टी में करें फिर सिचाई की समपूर्ण व्यवस्था करें क्योंकि हर फूल के लिए पानी अती आवशक है किसान भाईयों चुकि फूलों की खेती थोड़ा सा उसमें ध्यान जादा आपको देना होता है क्योंकि आपको मार्केट में दाम तभी अच्छा मिलेगे जब फूलों की आपकी गुडवत्ता अच्छी होगी वो देखने में अच्छे लगेंगे तो जब कभी भी आप दच गुलाब की खेती आप कर सकते हैं पॉली हाउस में इसके अलावा शेडनेट हाउस में आप जर्वेरा की खेती करते हैं इन दोनों ही खेती में आपको ड्रिप सिचाई पधदी का प्रयोग करना होता है और अगर हम दच गुलाब की बात करें तो लगभग 800 मिली लीट है कि फूलेट की खेती के बात करते हैं तो मिटी की पूर्वरत्य एवं पानी की गुडवत्ता इन दोनों इंकी फूलों की गुडवत्ता पे बहुतव प्रभाव पड़ता है विशे सुरूप से अगर हम ड्रिप सीचाई पधती का प्रयोग कर रहे हैं तो पानी की गुडवत्ता की जान जरूर करवा लें क्योंकि ऐसा देखा गया है कि अगर मैगनेशियम और कैल्शियम की मात्रा अधिक पाई जाती है तो ना सिर्फ उसका